हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग Ncert BMS series में हमारा सेकंड लेक्चर है। आज प्लांट किंगडम का पॉडकास्ट है और इसमें हम लोग आपको ऑडियो रिवीजन कराएंगे प्लांट किंगडम की। तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले दो पॉइंट आप ध्यान से समझें। आपको सबसे पहले इसके एग्जाम्पल्स जो हैं वो लिख कर याद करने चाहिए। मीन्स जो भी एग्जाम्पल मैं बताऊंगा आपको उन सबको आपको पहले लिख कर याद करना है, उसके बाद ही इस रिवीजन को आगे बढ़ाएं। तो मैं एग्जाम्पल्स बता रहा हूं आपको। सबसे पहले ग्रीन एल्गी में कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं। ग्रीन एल्गी में मेरे पास है Chlorella, Chlamydomonas, Volvox, Spirogyra, Cladophora, Ulothrix, Eudorina और कारा। ये ग्रीन एल्गी के एग्जाम्पल हैं। ब्राउन एल्गी में कौन से एग्जाम्पल याद करने हैं? छह एग्जाम्पल है। एक्टोकार्पस, कैल्प है, सारगैसम है, फ्यूकस है, डिक्टियोटा है, लेमिनेरिया है। रेड एल्गी में चार एग्जाम्पल याद करने हैं। ग्रेसिलेरिया है, जिलिडियम है, पॉलीसाइफोनिया है हमारे पास, और और कौन सा रह गया, पॉरफायरा है। तो ये हमारे पास जो है टोटल चार एग्जाम्पल है, Gracilaria, Gelidium, Porphyra, Polysiphonia, red algae के। अब आपने याद करने हैं ब्रायोफाइट्स के। ब्रायोफाइट्स में लिवरवर्ट में सिर्फ मार्केंशिया याद कर लेना, रिक्सिया बाता नहीं है। और मॉस में आप याद करो स्फेग्नम याद कर लो जिसे हम पीट मॉस कहते हैं। उसके अलावा आप याद कर लो फ्यूनेरिया और पॉलीट्राइकम। उसके बाद आ जाते हैं टेरिडोफाइट में। टेरिडोफाइट में हमारे पास फर्न्स करके ग्रुप होता है, उसमें आता है टेरिस, ड्रायोप्टेरिस, अडियमटन, एडियमटम, अजोला, ठीक है, ये नाम है, एडियंटम है, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास आ जाता है सेलेजिनेला, साइलोटम आ जाता है, लाइकोपोडियम आ जाता है। उसके अलावा हमारे पास आ जाएगा ये क्या नाम है, जैसे चार ग्रुप हमने पढ़े हैं इसमें, एक टेरोप्सिडा में टेरिस, ड्रायोप्टेरिस, फर्न आ गए, साइलोप्सिडा में साइलोटम आ गया, ठीक है, लाइकोप्सिडा में लाइकोपोडियम और सेलेजिनेला आ गया, और स्फेनोप्सिडा में इक्विसिटम आ गया। ये ये एग्जाम्पल्स थे, ठीक है। ये जो एग्जाम्पल्स हैं टेरिडोफाइट के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। उसकी क्लास के भी करना आपको कि जो क्लासेस मैंने बोली हैं उसमें कौन से एग्जाम्पल्स आते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम जिम्नोस्पर्म में। तो जिम्नोस्पर्म में एक तो आपने याद करना है साइकस और पाइनस और सेड्रस, उन्हें कॉनिफर कहते हैं। फिर मेरे पास आ जाता है सिकोइया जो टॉलेस्ट ट्री है, ठीक है, और एक याद कर लेना है गिंको। क्लियर है, कर लेंगे इतना, सही है। उसके बाद एंजियोस्पर्म में वॉल्फिया याद कर लेना, स्मॉलेस्ट ट्री, और यूकेलिप्टस 100 मीटर टॉलेस्ट ट्री दे रखा है। उसके अलावा आपके आसपास के एग्जाम्पल हैं एंजियोस्पर्म की। अब हम स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। एनसीईआरटी के फर्स्ट पेज पर क्लियरली मेंशन है कि हमने प्रीवियस चैप्टर में किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन को डिस्कस किया था। किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन को डिस्कस करते हुए हमने टू किंगडम क्लासिफिकेशन में साइनोबैक्टीरिया को एल्गी के अंदर रखा था, लेकिन यहाँ पर जब हमने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ी उसमें साइनोबैक्टीरिया को मोनेरा में रखा गया था, ठीक है।
उसके बाद हम बात कर लेते हैं जो यहाँ दे रखा है फर्स्ट पेज पे। फर्स्ट पेज में बताया गया है कि प्लांट किंगडम में पांच ग्रुप है, एल्गी है, ब्रायोफाइट है, टेरिडो है, जिम्नो है, एंजियो है। इन पांच ग्रुप जो हमारे पास प्लांट किंगडम के दे रखे हैं, इनमें हमारे पास एंजियोस्पर्म के अंदर जो क्लासिफिकेशन है उसको हम एक टॉपिक में पढ़ते हैं जिसे हम कहते हैं सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। उसे हम बोलते हैं सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। एनसीईआरटी ने क्या किया है, तीन सिस्टम बताए हैं। सबसे पहला सिस्टम है आर्टिफिशियल सिस्टम। आर्टिफिशियल सिस्टम का क्या मतलब है कि हमने क्या किया है कि जो एंजियोस्पर्म के अंदर क्लासिफिकेशन करी है उस पर मैंने क्या किया है, मतलब ग्रॉस मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, मतलब ऐसे कैरेक्टर जो कलर पे, हैबिट्स मतलब उसके कलर पे, साइज पे, इन चीज़ों पे डिपेंड करते हैं। तो आर्टिफिशियल सिस्टम किस पे डिपेंड करता है, ग्रॉस मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे डिपेंड करता है। उसमें वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव फीचर्स को सेम वेटेज दी गई है। उसके अलावा इसमें सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स लिए गए हैं और अगर अगर रिप्रोडक्टिव फीचर्स लिए गए हैं तो उसमें भी नंबर ऑफ एंड्रोशियम की बात करी है, जिसने जो प्रपोज किया था लीनियस ने। तो अगर आर्टिफिशियल सिस्टम की बात करें उसमें लीनियस ने नंबर ऑफ एंड्रोशियम को लेकर बात की थी। उसके बाद आर्टिफिशियल सिस्टम के क्या ड्रॉबैक है कि इसमें अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म साथ आ जाते हैं और ऐसा करेक्ट नहीं है कि वेजिटेटिव और रिप्रोडक्टिव फीचर्स को इक्वल वेटेज दी जाए। रीज़न क्या है कि रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स जो होते हैं वो आसानी से नहीं बदलते, पर वेजिटेटिव कैरेक्टर्स जो हैं वो आसानी से चेंज हो जाते हैं। अब इसके बाद की हम बात कर लेते हैं। इसके बाद हम आगे चले गए प्लांट किंगडम में ही आगे जा रहे हैं और बात करते हैं नेचुरल सिस्टम की। नेचुरल सिस्टम का मतलब it is based on natural affinity. मतलब हमने क्या लिया है, सिर्फ एक्सटर्नल फीचर ना लेके बायोकेमिस्ट्री, साइटोलॉजी और एनाटॉमी और सेल बायो मतलब सेल की डिटेल, ये सारे फीचर्स लिए, एम्ब्रियोलॉजी, ये सारे फीचर्स लिए हैं क्लासिफिकेशन के लिए। इससे क्या हुआ है, जो रिलेटेड ऑर्गेनिज्म है उन्हीं का ग्रुप बन रहा है और इस तरह की क्लासिफिकेशन दी है बेंथम एंड हुकर ने, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं फाइलोजेनेटिक सिस्टम। फाइलोजेनेटिक सिस्टम ये कहता है कि जो ऑर्गेनिज्म एक ग्रुप में रखे जाते हैं उनका कोई ना कोई कॉमन एंसेस्टर होता है। अब यहाँ पर पॉइंट ये है कि जब आप कॉमन एंसेस्टर की बात करते हैं उसके लिए आपको फॉसिल्स की ज़रूरत होती है। फॉसिल्स बहुत ईजी नहीं होता, तो कुछ ऐसी सिस्टम है जो फाइलोजेनेटिक सिस्टम में हेल्प करते हैं। उनमें से एक है न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी को फेनेटिक सिस्टम भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि हर कैरेक्टर को एक कोड दिया जाता है, कंप्यूटर बेस्ड प्रोग्राम डिजाइन करते हैं। आफ्टर that after that vegetative और रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर को यहाँ भी सेम वेटेज देते हैं, पर लार्ज नंबर ऑफ कैरेक्टर्स लेते हैं। उससे क्या होता है कि जो सिमिलर ऑर्गेनिज्म है वो सेम ग्रुप में आ जाते हैं। उसके बाद हमारे पास एक साइटोटैक्सोनॉमी होती है जिसे कैरियोटैक्सोनॉमी भी कहते हैं, क्योंकि सेल के अंदर न्यूक्लियस एक ऐसी चीज है जिसमें क्रोमोसोम का नंबर, बिहेवियर, ये सारी चीजें स्पीशीज वाइज कांस्टेंट रहती हैं। तो कैरियो और साइटोटैक्सोनॉमी में न्यूक्लियस या क्रोमोसोम की हमने बात करनी है। फिर आ जाता है हमारे पास कीमोटैक्सोनॉमी। कीमोटैक्सोनॉमी में बेसिकली क्या होता है बेटा, हमारे पास जो केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं प्लांट में उनको आधार बनाते हैं क्लासिफिकेशन का, जनरली सेकेंडरी मेटाबोलाइट होते हैं।
अब हमने बात कर ली है, सेकंड पेज पे आ गए हैं प्लांट किंगडम के हम। अब हम बात करेंगे उन पांच ग्रुप की, एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नो और एंजियो। मैं रिपीट कर देता हूं आपको, इनके एग्जाम्पल्स पहले लिख लेने हैं, याद कर लेने हैं, फिर आपको इसे सुनना है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले जनरल फीचर्स की। अगर हम इन पांचों ग्रुप में देखें तो एल्गी जो है उसमें जाइगोटिक मियोसिस होती है, उसे एम्ब्रियोफाइटा नहीं मानते। बाकी के चारों group bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, उनमें जाइगोटिक मियोसिस हो, नहीं होती, उनमें जाइगोटिक माइटोसिस होती है, उनमें हम मानते हैं कि एम्ब्रियो दिखता है। उसके बाद हम बात करते हैं सीड किसमें प्रेजेंट है, जिम्नो एंजियो, उन्हें इसलिए स्पर्मेटोफाइटा कहते हैं। ट्रैकियोफाइटा का मतलब होता है जिसमें vascular bundle, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, ये ट्रैकियोफाइटा होते हैं। एल्गी और ब्रायोफाइट पहले दो ग्रुप हैप्लॉइड प्लांट है, टेरिडो, जिम्नो, एंजियो ये डिप्लॉइड प्लांट होते हैं। ठीक है, जब भी हम बात करते हैं हैप्लॉइड प्लांट की तो उनमें डोमिनेंट प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट होती है, और जब हम बात करते हैं डिप्लॉइड प्लांट की तो उसमें डोमिनेंट प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट होती है। अब हम बात कर लेते हैं बेटा कि लाइफ साइकिल की। एल्गी में लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक है, इसका मतलब उसमें डिप्लॉइड स्टेज के सेल्स का नंबर बहुत कम होता है, वो सिंगल सेल जाइगोट होता है। ब्रायो और टेरिडोफाइट में लाइफ साइकिल हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, ब्रायोफाइट में टेरिडोफाइट में लाइफ साइकिल हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, मीन स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट में सफिशिएंट नंबर ऑफ सेल्स होते हैं। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की लाइफ साइकिल डिप्लॉन्टिक है, इसका मीनिंग ये है कि इसमें गैमेटोफाइट स्टेज में सेल्स के नंबर कम है और वो डिपेंड है किस पे, स्पोरोफाइट पे। अब हम आ जाते हैं एल्गी की डिटेल पढ़ना। एल्गी जो होती है बेटा ग्रीन है, थैलॉइड है, क्लोरोफिल बियरिंग है। एल्गी का जो हैबिटाट है हमारे पास वो कहाँ मिलती है? Green algae fresh water marine दोनों में मिलती है हमारे पास। उसके अलावा मॉइस्ट सॉइल पे मिल जाती है, स्टोन पे मिल जाती है। कुछ ग्रीन एल्गी हमारे पास स्लॉथ बियर पे ग्रो करती है, तो कुछ उसके अनयूजुअल हैबिटाट भी हैं। ब्राउन एल्गी भी हमारे पास फ्रेश वाटर मैरीन में मिलती है, पर मेनली मैरीन है। सेम रेड एल्गी भी फ्रेश वाटर मैरीन पर मोस्टली मैरीन में मिलती है, और कुछ रेड एल्गी हमारे पास वार्म वाटर में भी ग्रो करती है। तो इसका मतलब एल्गी का जनरल हैबिटाट एक्वेटिक हो गया। अब हम आ जाते हैं स्ट्रक्चर को लेके, हम तीनों एल्गी के स्ट्रक्चर को कंपेयर करेंगे। ग्रीन एल्गी में यूनिसेलुलर एल्गी है क्लोरेला और क्लेमाइडोमोनास। क्लोरेला में फ्लैजिला नहीं होता, क्लेमाइडोमोनास में फ्लैजिला होता है। जब हम सेल्स को ऐसे लगा देते हैं लाइन वाइज तो फिलामेंटस हो जाती है। तो यूलोथ्रिक्स क्लैडोफोरा है ना, यूलोथ्रिक्स क्लैडोफोरा ये आपकी फिलामेंटस एल्गी है, स्पाइरोगैरा फिलामेंटस एल्गी है। ब्राउन एल्गी में भी स्ट्रक्चर फिलामेंटस ही होता है, ब्रांच कम ब्रांच से लेकर ज्यादा ब्रांच तक, और रेड एल्गी भी फिलामेंटस होती है। इसका मतलब एल्गी में सबसे कॉमन स्ट्रक्चर हमारे पास कैसा है, फिलामेंटस। उसके अलावा ग्रीन एल्गी में एक एल्गी होती है वॉल्वॉक्स जो कॉलोनियल होती है। तो ग्रीन एल्गी में यूनिसेलुलर याद करना है, फिलामेंटस याद करना है, कॉलोनियल याद करना है। और उसके अलावा कारा है, थोड़ा सा एडवांस थैलस होता है। कारा के लिए एक बात हमेशा याद रखनी है, उसमें अपर क्या प्रेजेंट होता है, ऊगोनियम, लोअर एंथ्रीडियम। ये क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। अब हम आगे की बात कर लेते हैं बेटा।
आगे हम जा रहे हैं, ये हमने किसकी बात कर ली है, ये हमने बात कर ली है एल्गी के स्ट्रक्चर की, मतलब उसके स्ट्रक्चर की, ये उसका सेल का स्ट्रक्चर है। अब हम बात करेंगे सेल की डिटेल की एल्गी में। सबसे पहले हम डिटेल की बात करते हैं सेल वॉल। तीनों एल्गी को कंपेयर करते हैं। तीनों एल्गी में सेल वॉल सेलुलोज की बनी है, ग्रीन एल्गी में आउटर पेक्टिन है, ब्राउन एल्गी में आउटर एल्जिन है और रेड एल्गी में आउटर हमारे पास काराजीन है, पेक्टिन भी होता है और पॉलीसल्फेट एस्टर होता है। अब आ जाते हैं फ्लैजिला की। प्रोकैरियोट के कंपैरिजन में यूकैरियोट में डिफरेंट फ्लैजिला होता है जो ट्यूबुलिन प्रोटीन का बना है। तो तीनों algae, green algae, brown algae, red algae. Green algae में फ्लैजिला जूस्पोर और गैमेट्स में होता है, उसके अलावा ऑर्गेनिज्म में भी हो सकता है। ब्राउन एल्गी में फ्लैजिला जूस्पोर और गैमेट्स में होता है, रेड एल्गी में कोई फ्लैजिला नहीं होता। ग्रीन एल्गी में फ्लैजिला जो होगा दो से लेकर आठ होगा, एपिकल होगा, इक्वल होगा। दो से लेकर आठ होगा, एपिकल होगा, इक्वल होगा। ब्राउन एल्गी में फ्लैजिला लेटरल होगा, अनइक्वल होगा, और जो रेड एल्गी है उसमें तो कोई फ्लैजिला ही नहीं है। क्लियर है ये चीज? तो इसका मतलब ग्रीन और ब्राउन एल्गी में फ्लैजिला जूस्पोर और गैमेट्स में मोस्टली मिलता है मुझे। रेड एल्गी में जो स्पोर होते हैं वो नॉन मोटाइल होते हैं, उसे ए प्लानोस्पोर कहते हैं, और गैमेट्स में फ्लैजिला नहीं होता कि इसमें रेड एल्गी में। क्लियर है? उसके बाद आ जाते हैं स्टोरेज की। ग्रीन एल्गी में स्टोरेज होती है स्टार्च की, है ना, और हम ऑयल बोल सकते हैं कहीं पर। ब्राउन एल्गी में हमारे पास है लेमिनेरियन स्टार्च और मैनिटॉल, और रेड एल्गी में है floridean starch which is similar to amylopectin and glycogen in linkage. अगर हम लिंकेज की बात करें तो अल्फा वन फोर और अल्फा वन सिक्स लिंकेज हो सकती है। अब हम बात कर लेते हैं पिगमेंट की। ग्रीन एल्गी में ग्रास ग्रीन, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी होगा। ब्राउन एल्गी में क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी और फ्यूकोजेंथिन होता है। एनसीईआरटी कहती है कि जितना ज्यादा फ्यूकोजेंथिन होगा ऑलिव ग्रीन से ब्राउन की तरफ कलर जाता है। उसके बाद हम आ जाते हैं red algae, chlorophyll A, chlorophyll D, और उसके साथ हमारे पास होता है आर फाइकोएरिथ्रिन। क्या होता है? Are phycoerythrin. तो चार चीजें आपने याद रखनी है, सेल वॉल याद रखना है, फ्लैजिला याद रखना है, पिगमेंट याद रखना है, स्टोरेज याद रखना है। एल्गी के स्ट्रक्चर में ये कंपैरिजन जरूर से याद रखना है। अब हम बात करते हैं रिप्रोडक्शन की। क्योंकि एल्गी फिलामेंटस है तो उसमें फ्रेगमेंटेशन हो सकती है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, उसके अलावा फिजन भी हो सकता है। अगर हम बात करते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक होता है जूस्पोर। जूस्पोर क्या होते हैं? मोटाइल स्पोर होते हैं जो ग्रीन और ब्राउन एल्गी में बनते हैं। रेड एल्गी में जूस्पोर की जगह ए प्लेनोस्पोर बनता है। जूस्पोर खुद से हैप्लॉइड होते हैं और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बनते हैं। इसका मतलब एल्गी का जो खुद का थैलस है हैप्लॉइड होता है। तो एल्गी खुद से हैप्लॉइड है, माइटोसिस से जूस्पोर बनाएगी जिसमें फ्लैजिला होता है। ग्रीन एल्गी के जूस्पोर में दो फ्लैजिला होते हैं और दो फ्लैजिला एपिकल है, इक्वल है। ब्राउन एल्गी में फ्लैजिला दो है, लेटरल है, अनइक्वल है। फिर हम बात करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए।
ग्रीन एल्गी में आइसोगैमस, एनआइसोगैमस, ऊगैमस तीनों तरह का रिप्रोडक्शन मिलता है। ब्राउन एल्गी में भी आइसोगैमस, एनआइसोगैमस, ऊगैमस तीनों तरह का स्ट्रक्चर मिलता है। ब्राउन एल्गी में बोला गया है कि मेल सेक्स ऑर्गन का नाम एंथ्रीडियम है और फीमेल सेक्स ऑर्गन का नाम ऊगोनियम है। रेड एल्गी में, में हमारे पास सिर्फ ऊगैमस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन होती है। इसका मतलब रेड एल्गी में आइसोगैमस और एनआइसोगैमस नहीं मिलता। ग्रीन एल्गी में आइसोगैमस के एग्जाम्पल में दे रखा है कि आइसोगैमस नॉन मोटाइल का एग्जाम्पल स्पाइरोगैरा है। आइसोगैमस मोटाइल में एक हमारे पास यूलोथ्रिक्स आ जाएगा और उसके अलावा आपने याद रखना है जो क्लेडोफोरा और क्लेमाइडोमोनास। क्लेडोफोरा ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में लिखा है। तो ग्रीन एल्गी में आइसोगैमस के चार एग्जाम्पल हैं, स्पाइरोगैरा नॉन मोटाइल है, बाकी क्लेडोफोरा, यूलोथ्रिक्स और क्लेमाइडोमोनास मोटाइल है। एन आइसोगैमस में नया एग्जाम्पल ऐड हुआ है ग्रीन एल्गी में यूडोरीना, और आ, हमारे पास वॉल्वॉक्स जो है वो ऊगैमस का एग्जाम्पल है ग्रीन एल्गी में। ब्राउन एल्गी में आइसोगैमस और एनआइसोगैमस के कोई एग्जाम्पल नहीं दे रखे, ऊगैमस के लिए फ्यूकस बता रखा है। और रेड एल्गी जो चार दे रखी हैं, ग्रेसिलेरिया, जिलिडियम और ये जो पॉरफायरा, पॉलीसाइफोनिया, ये चारों हमारे पास कैसी होती हैं? ये चारों हमारे पास ऊगैमस होती हैं। क्लियर है? अब हम बात कर लेते हैं कुछ और डिटेल की। ब्राउन एल्गी में क्या होता है, जो थैलस होता है उसमें होल्ड फास्ट होता है, जिससे अटैचमेंट होती है, उससे पानी एब्जॉर्ब नहीं होता। स्टाइप होता है, फ्रॉन्ड होता है। फ्रॉन्ड सबसे बड़ा फोटोसिंथेटिक पार्ट है, फ्लोट करता रहता है क्योंकि उसमें एयर ब्लैडर वगैरह होते हैं। उसके अलावा वॉल्वॉक्स कॉलोनियल एल्गी है। वॉल्वॉक्स दो रीजन से याद रखना है, कॉलोनियल है और ऊगैमस है। उसके अलावा आपने ये याद रखना है बेटा कि जो रेड एल्गी है उसमें जाइगोट में माइटोसिस वगैरह होती है, कॉम्प्लेक्स पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस है। अगर हम एल्गी की लाइफ साइकिल की बात करें, एल्गी की लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक होती है। हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल का मतलब ये होता है कि मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट है और जब हमारे पास गैमेट्स बन के जाइगोट बनता है, जाइगोट में आगे माइटोसिस नहीं होती, जाइगोट में सीधे मियोसिस होती है। ये लाइफ साइकिल एल्गी के अलावा मोस्ट ऑफ द फंजाई में भी मिलती है। तो कहीं ना कहीं हमने ये सीख लिया कि एल्गी जो है वो हैप्लॉन्टिक है, जिसमें डोमिनेंट स्टेज गैमेटोफाइट है, इसलिए वो हैप्लॉइड प्लांट है। क्या एल्गी में स्पोरोफाइट स्टेज मिलती है? हाँ, सिंगल सेल जाइगोट ही उसका स्पोरोफाइट होता है। तो जो एल्गी का स्पोरोफाइट होता है उसमें मियोसिस हो जाती है, जिसे जाइगोटिक क्या बोलते हैं, मियोसिस। तीन चार ऐसी एल्गी हैं जिसमें जाइगोटिक मियोसिस नहीं होती और जो एक्सेप्शन है, कैल्प एक्टोकार्पस पॉलीसाइफोनिया, वो हैप्लोडिप्लॉन्टिक एल्गी है, इसका मतलब उसके जाइगोट में मियोसिस नहीं होती। उसके अलावा फ्यूकस है जो डिप्लॉन्टिक एल्गी है जिसके जाइगोट में मियोसिस नहीं होती। क्लियर है? अब हम आ जाते हैं ब्रायोफाइट में। जब हम ब्रायोफाइट की बात करते हैं तो ब्रायोफाइट पहले लैंड प्लांट थे, उन्हें वो मिलते हैं हमारे पास हिली एरिया में, मॉइस्ट एरिया में और शेडी एरिया में। ब्रायोफाइट को हम प्लांट एम्फीबियन भी कहते हैं क्योंकि उन्हें प्लांट उन्हें पानी की जरूरत होती है, किसके लिए? फर्टिलाइजेशन के लिए, इसीलिए वो पानी के आसपास ही मिलते हैं हमें और शेड में मिलते हैं। दूसरी चीज हमें क्या याद रखना है कि ब्रायोफाइट का थैलस या स्ट्रक्चर एल्गी से थोड़ा ज्यादा एडवांस होता है, पर स्टिल उसमें थैलस होता है, मतलब वेल डिफरेंशिएटेड प्लांट नहीं होता। ब्रायोफाइट में Root like structure, stem like structure और लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है। ट्रू रूट स्टेम लीफ नहीं होता। उनका जो थैलस होता है उसके वेंट्रल सरफेस पे राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं। राइजॉइड्स यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर होते हैं। अगर मैं आपसे कहूं राइजॉइड्स क्या होते हैं, राइजॉइड्स का फंक्शन होता है क्या? बेसिकली राइजॉइड्स का काम होता है पानी और मिनरल एब्जॉर्ब करना। वो रूट जैसा काम करते हैं पर रूट नहीं है। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो मेन प्लांट बॉडी है, मेन प्लांट बॉडी ब्रायोफाइट में गैमेटोफाइट होती है। मतलब क्या हुआ, जो प्लांट हम देखते हैं ब्रायोफाइट में वो गैमेटोफाइट होता है, और गैमेटोफाइट होने का मतलब वो गैमेट्स बनाता है। इसका मतलब मैं ये कहूंगा कि ब्रायोफाइट भी हैप्लॉइड प्लांट होते हैं। गैमेटोफाइट ऑफ ब्रायोफाइट जो थैलस है, जो थैलस है उसके ऊपर क्या बनता है, सेक्स ऑर्गन बनते हैं। मेल सेक्स ऑर्गन का नाम एंथ्रीडियम है जो मल्टी सेलुलर हैप्लॉइड है। फीमेल सेक्स ऑर्गन का नाम आर्किगोनियम है जो मल्टी सेलुलर हैप्लॉइड है। एंथ्रीडियम जो है वो एंथेरोजॉइड बनाता है, सिंगल सेल का मेल गैमेट जिसमें फ्लैजिला है, और आर्किगोनियम फ्लास्क शेप का है, उसमें सिंगल एग सेल होता है। वो जो एग सेल है वो नॉन मोटाइल है। तो इसका मतलब ये हो गया आर्किगोनियम और एंथ्रीडियम दोनों मल्टीसेलुलर होते हैं, दोनों हैप्लॉइड होते हैं, दोनों गैमेटोफाइट के ऊपर बनते हैं। आर्किगोनियम का जो गैमेट होता है एग सेल वो नॉन मोटाइल है, एंथ्रीडियम का जो गैमेट होता है वो मोटाइल होता है। यहां तक समझ में आ रही है। अब इसके बाद की हम बात करते हैं तो हमारे पास जो एंथ्रोजॉइड होता है वो मेल गैमेट है, वो फर्टिलाइज करता है किसको, एग सेल को, और प्रॉपरली क्या बन जाता है, जाइगोट बन जाता है। क्या इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं बताओ? इतनी बात समझ में आ गई है, प्रॉपरली जाइगोट बन जाता है। अब एनसीईआरटी कहती है कि एल्गी की तरह जाइगोट जो होता है हमारे पास, जाइगोट जो होता है वो मियोसिस नहीं करता। जाइगोट ऑफ ब्रायोफाइट की माइटोसिस होती है और उससे जो स्ट्रक्चर बनता है वो एक स्पोरोफाइट होता है। ब्रायोफाइट में स्पोरोफाइट के तीन पार्ट होते हैं, एक होता है कैप्सूल, एक होता है सिट सीटा और एक होता है फुट। फुट अटैच होता है स्पोरोफाइट से। अब हम यहां से आगे की बात कर सकते हैं। अब हमने जो बात करी, हमने बात कर ली कि क्या होता है फुट, सीटा, कैप्सूल होता है। उसके बाद फर्टिलाइजेशन हमने किससे लिखी थी, पानी से लिखी थी। अगर मैं ब्रायोफाइट की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करूं, क्योंकि मैंने एल्गी की अभी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं बताई, दोनों साथ बता रहा हूं मैं। अगर मैं ब्रायोफाइट के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करूं तो जो ब्रायोफाइट होता है वो कहीं ना कहीं उसमें से कुछ मॉस होते हैं जो हर्बेशियस मैमल और उसके लिए खाना होते हैं, वो सॉइल इरोजन प्रिवेंट करते हैं। पीट मॉस स्फैग्नम जो होता है वो फ्यूल की तरह यूज हो सकता है, transshipment of living material. Bryophyte की इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ज्यादा है, मतलब इकोनॉमी, इकोनॉमी से ज्यादा इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है, क्योंकि सॉइल इरोजन की को प्रिवेंट करते हैं, मैट की तरह काम करते हैं, फूड देते हैं किसको, हर्बेशियस मैमल वगैरह को, और वाटर होल्ड करते हैं, इसलिए ट्रांसशिपमेंट में यूज करते हैं। अगर मैं एल्गी के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करूं तो एनसीईआरटी कहती है कि 50% से ज्यादा CO2 algae fix करती है। हमारे पास क्या है कि ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन बढ़ाती है। 70 स्पीशीज है मेरीन एल्गी की, हमारे पास लेमिनेरिया और सारगैसम की, जिन्हें खाया जाता है। उसके अलावा एल्जीन और काराजिन जो हमें ब्राउन एल्गी और रेड एल्गी से मिलता है, उसको कमर्शियली यूज करते हैं। ग्रेसिलेरिया और जिलिडियम से मिलने वाला केमिकल अगार, उसको यूज करते हैं आइसक्रीम्स और जेली में। क्लोरो, क्लोरेला वो यूज किया जाता है स्पेस ट्रैवलर के थ्रू एज अ फूड। पहले इसमें बेटा स्पिरुलिना भी लिखा था, अब हटा दिया है स्पिरुलिना को, क्योंकि स्पिरुलिना वैसे साइनोबैक्टीरिया पर यूज कर सकते हैं स्पेस ट्रैवलर। अब हम आ जाते हैं ब्रायोफाइट पे वापसी। ब्रायोफाइट पे हम डिस्कस कर रहे थे कि ब्रायोफाइट में डोमिनेंट प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट है। गैमेटोफाइट जो होता है हमारे पास वो हैप्लॉइड होता है। अब अगर हम बात करते हैं लिवर वर्ड्स की, लिवर वर्ड कहाँ मिलते हैं? मॉइस्ट सॉइल में मिलते हैं, स्ट्रीम पे मिलते हैं, बार मतलब बैंक ऑफ स्ट्रीम मतलब रिवर के कॉर्नर पे कहीं पे, डीप वुड में मिलते हैं, और इसके अलावा हमारे पास बार्क ऑफ ट्री पर मिलते हैं। उनका जो थैलस होता है ऐसे हॉरिजॉन्टल थैलस होता है, ठीक है। उसके अलावा जो ब्रायो जो लिवर वर्ट होते हैं उनमें हमारे पास थैलस के अलावा लीफी स्टेज भी होती है, पर लीफ दो रो में होती है। इनके लिवर वर्ट के जो राइजॉइड्स होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, ये याद रहेगा। लिवर वर्ट में फ्रेगमेंटेशन हो सकती है रिप्रोडक्शन में। उसके अलावा एक हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है जामा कप डोर्सल सरफेस पे। जामा कप के अंदर बड बनती है जिन्हें जामा बड कहते हैं। जामा बड क्या होती है? मल्टी सेलुलर होती है, ग्रीन होती है, हैप्लॉइड होती है। जामा बड निकल के नया थैलस गैमेटोफाइट बना सकती है। अब हमें यह समझना है कि गैमेटोफाइट के ऊपर मेरे पास आर्कीगोनियम और एंथ्रीडियम दोनों बनता है। आर्कीगोनियम जो है वो फीमेल सेक्स ऑर्गन है, एंथ्रीडियम मेल सेक्स ऑर्गन है। एंथ्रीडियम से एंथ्रोजॉइड जाकर फर्टिलाइज करता है किसको? आर्कीगोनियम को। वहां से बन जाता है जाइगोट। जाइगोट के तीन पार्ट होते हैं माइटोसिस से। जाइगोट मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट बनाता है। मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट में फुट सीटा कैप्सूल है, कैप्सूल के अंदर मियोसिस करके हम स्पोर बनाते हैं। और हमें यह समझना है कि लिवरवर्ट का जो स्पोरोफाइट है वो ज्यादा इलॉबरेट नहीं होता। अब हम आ जाते हैं मॉसिस पे। मॉसिस जो होते हैं वो भी शेडी प्लेस पे मिलते हैं। मॉसिस की जो मेन प्लांट बॉडी है उसे लीफी स्टेज कहते हैं, मतलब उस पर लीफ होती है जो हैप्लॉइड लीफ है। राइजॉइड्स मल्टीसेलुलर होते हैं और बेस ऑफ स्टेम पर होते हैं। जो मॉस होता है उसमें जो ब्रांच होती है उन ब्रांच को हम क्या बोलते हैं बेटा? हम बोलते हैं एंथ्रीडियल ब्रांच और आर्कीगोनियल ब्रांच। उन ब्रांच के टिप के पास एंथ्रीडियम और आर्कीगोनियम लगता है, मतलब ये गैमेटोफाइट है जो हैप्लॉइड है जिसे लीफी स्टेज कह रहे हैं, उस पर आर्कीगोनियल और एंथ्रीडियल ब्रांच लगती है। आर्कीगोनियल और एंथ्रीडियल ब्रांच के टिप पर आर्कीगोनियम और एंथ्रीडियम लग जाता है। अब क्या करते हैं बेटा, एंथ्रीडियम से जो एंथ्रोजॉइड होता है वो जाता है किसमें? आर्कीगोनियम में, और उसे फर्टिलाइज करता है। उसके बाद जाइगोट बन जाता है हमारे पास। जाइगोट से मेरे पास फुट सीटा कैप्सूल वाला स्पोरोफाइट बनता है। मॉस का स्पोरोफाइट ज्यादा इलोबरेट होता है एज कंपेयर टू लिवरवर्ट। जो मॉस का स्पोरोफाइट है उसमें कैप्सूल में मियोसिस होके क्या बनते हैं, स्पोर बनते हैं। मॉसेस के अंदर अलग से स्पोर डिस्पर्सल मैकेनिज्म होता है, ये याद रहेगा, ये याद रहेगा। अब यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान रखनी है कि जो स्पोर है वो डायरेक्टली, डायरेक्टली गैमेटोफाइट नहीं बनाते मॉस में। स्पोर क्या करते हैं, एक मल्टी सेलुलर थैलस जैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे प्रोटोनीमा कहते हैं। तो हमने यहां पर यह समझा कि सबसे पहले लीफी स्टेज थी, लीफी स्टेज पर आर्किगोनियल ब्रांच पे क्या बन गया, जाइगोट बन गया, जाइगोट से स्पोरोफाइट बन गया, उस स्पोरोफाइट से जो स्पोर बने, जो स्पोरोफाइट से स्पोर बने वो स्पोर ने जाकर क्या किया, हमारे पास क्या बना दिया, थैलस बना दिया। उस थैलस को हमने क्या बोल दिया, ध्यान से सुनेंगे, जो स्पोर थे उन्होंने एक थैलस बनाया जिसे प्रोटोनीमा कहते हैं। उसी की एक स्टेज होती है सेकेंडरी प्रोटोनीमा, जिस पर बड बनती है, लेटरल बड। हर एक बड से एक गैमेटोफाइट बन सकता है। इसका मतलब क्या हो गया, मॉस में एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का तरीका बडिंग इन प्रोटोनीमा है, क्योंकि एक प्रोटोनीमा पर 40 बड भी बन सकती है, 50 बड भी बन सकती है, हर बड एक अलग गैमेटोफाइट बनाएगी। तो हमने यहां पर यह डिफरेंस सीखे हैं कि लिवरवर्ट में जो राइजॉइड्स होते हैं यूनिसेलुलर हैं, मॉस में मल्टीसेलुलर हैं। लिवरवर्ट जो होता है हमारे पास, लिवरवर्ट जो होगा उसमें प्रोटोनीमा नहीं होता, मॉस में प्रोटोनीमा स्टेज होती है। लिवरवर्ट जो होगा हमारे पास उसमें आ, स्पोरोफाइट कम इलाबरेट है, मॉस में ज्यादा इलाबरेट है, मॉस में इसके साथ स्पोर डिस्पर्सल का मैकेनिज्म होता है। अब हम आ जाते हैं टेरिडोफाइट पर, पर उससे पहले जरा हम ब्रायोफाइट की लाइफ साइकिल डिस्कस कर लेते हैं। हमने बोला था सभी तरह के प्लांट में गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों तरह की स्टेज होगी। एल्गी के केस में गैमेटोफाइट मेन प्लांट बॉडी थी और स्पोरोफाइट सिंगल सेल जाइगोट था, पर ब्रायोफाइट के केस में गैमेटोफाइट जो है वो मेन प्लांट बॉडी है, लेकिन स्पोरोफाइट सिंगल सेल नहीं है, स्पोरोफाइट मल्टी सेलुलर है। वो स्पोरोफाइट डिपेंड होता है गैमेटोफाइट पर खाने के लिए, इसलिए हम कह सकते हैं कि स्पोरोफाइट नॉन ग्रीन पैरासिटिक है। तो हम ये बोलेंगे कि ब्रायोफाइट में मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट है और स्पोरोफाइट उस पर डिपेंड है। लाइफ साइकिल हैप्लोडिप्लॉन्टिक कहलाती है क्योंकि गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों हमारे पास क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। पर हम क्या बोलते हैं कि ब्रायोफाइट एक हैप्लॉइड प्लांट है। रीजन क्या है कि ब्रायोफाइट हैप्लॉइड प्लांट क्यों है बेटा, रीजन क्या है, ध्यान से सुनना। रीजन क्या है कि ब्रायोफाइट में डोमिनेंट प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट होती है। अगर आपसे कोई पूछे कि ब्रायोफाइट में डिप्लॉइड स्ट्रक्चर्स बताओ, फुट, सीटा, कैप्सूल, जाइगोट, ये हमारे पास डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है। स्पोर, प्रोटोनीमा और आपके पास, अ, जामा, बड, ये सारे आपके पास आर्किगोनियम, एंथ्रीडियम, ये हैप्लॉइड स्ट्रक्चर है। अब आप आ जाते हैं टेरिडोफाइट पर। हम ये जानते हैं कि लाइफ पूरी तरीके से लैंड पर आ गई थी। टेरिडोफाइट प्रॉपर तरीके से एक लैंड प्लांट्स थे जिन्होंने वास्कुलर बंडल डेवलप किया। तो टेरिडोफाइट के जो रिप्रेजेंटेटिव मेंबर होते हैं उनमें हमारे पास एक तो फर्न्स होते हैं, मतलब मेनली फर्न ज्यादा होते हैं, उसके अलावा इक्विसिटम को हॉर्स टेल कहते हैं, वो उसके मतलब रिप्रेजेंटेटिव मेंबर है। टेरिडोफाइट का बहुत ज्यादा इकोनॉमिक यूज नहीं है, ऑर्नामेंटल यूज करते हैं और कुछ मेडिसिनल पर्पस में यूज करते हैं। और वो क्या करते हैं, सॉइल इरोजन प्रिवेंट करते हैं, कहीं ना कहीं सॉइल बाइंडर की तरह काम करते हैं। अब हम आ जाते हैं टेरिडोफाइट के हैबिटाट की। टेरिडोफाइट भी बेटा हमारे पास शेडी प्लेस जैसी जगह पर मिलता है, पर वो सैंडी सॉइल में मिल जाता है, पर वो बहुत कूल प्लेस पे, मतलब ऐसा नहीं बोल सकते कि, आ, सॉरी, हम ये नहीं बोल सकते कि उसको एकदम ह्यूमिड जैसी जगह चाहिए, पर हमें याद रखना है लैंड पर मिलता है, पर पानी का सोर्स आसपास होना चाहिए। अब हम आते हैं उसके स्ट्रक्चर पे। टेरिडोफाइट ब्रायोफाइट से कंपेयर करें, first time true root stem leaf आया, इसका मतलब पहली बार इनमें वास्कुलर बंडल बने, जाइलम फ्लोएम पहली बार टेरिडोफाइट में बनते हैं। तो जो टेरिडोफाइट है जिन्होंने पहली बार वास्कुलर बंडल डेवलप किए, तो उनमें true root stem leaf develop होता है। अब हम बात करते हैं रूट की, तो root proper tap root type की हो सकती है। हम बात करते हैं स्टेम की और बात करते हैं लीफ की। तो जो टेरिडोफाइट में लीफ है वो दो तरह की होती है, एक नॉर्मल लीफ होती है जो छोटी हो सकती है, बड़ी हो सकती है। नॉर्मल लीफ मतलब फोटोसिंथेटिक लीफ, अगर वो छोटी लीफ है तो उसे माइक्रोफिल कह रहे हैं, जैसा कि इक्विसिटम में होता है, क्लियर है, है ना, या स्लैजिनेला में होता है। और बड़ी लीफ है तो उसे हम क्या बोल रहे हैं, मैक्रोफिल, जो हमारे पास फर्न में होता है। उसके अलावा टेरिडोफाइट में एक स्पेशल टाइप की लीफ होती है, क्योंकि हम ये मानते हैं कि टेरिडोफाइट वो प्लांट्स हैं जिनमें डोमिनेंट प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है। मैं रिपीट कर रहा हूं, टेरिडोफाइट वो प्लांट है जिनमें डोमिनेंट प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है। जब हम बात करते हैं कि डोमिनेंट प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है तो उसे स्पोर बनाना चाहिए। इसका मतलब जो आप टेरिडोफाइट देखते हो वो उसकी स्पोरोफाइट स्टेज है, उसमें फुट सीटा कैप्सूल की जगह रूट स्टेम लीफ होता है ट्रू वाला, और ट्रू रूट स्टेम लीफ मतलब उसमें वास्कुलर बंडल है। जब हम ये कह रहे हैं कि वो क्या बनाएंगे, स्पोर्स बनाएंगे, तो कहीं ना कहीं कोई स्ट्रक्चर होना चाहिए टेरिडोफाइट में स्पोर बनाने के लिए। तो जैसे कि एल्गी में स्पोर किसने बनाए थे, जाइगोट ने। ब्रायोफाइट में किसमें बने थे, कैप्सूल में। टेरिडोफाइट में एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया जो होता है खास तरह की लीफ पर डेवलप होता है जिसे स्पोरोफिल कहते हैं। अब ये स्पोरोफिल लूजली अरेंज होती हैं या, या कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाती किसमें, फर्न के अंदर। बट मेरे पास स्लेजिनेला और इक्विसिटम में वो स्पोरोफिल एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे कोन और लेग्स बोलते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि स्पोरोफाइट मेन प्लांट बॉडी है, उस पर स्पेशल टाइप की लीफ बनी है स्पोरोफिल। स्पोरोफिल कुछ केस में कोन नहीं बनाती जैसे फर्न, कुछ केस में प्रॉपर कोन बनाती है स्पोरोफिल, और वो जो कोन है वो मतलब है कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर है स्पोरोफिल का। उसके नीचे क्या प्रेजेंट होता है, स्पोरेंजिया प्रेजेंट होता है। अब हमने जो स्ट्रक्चर देखा है स्पोरेंजिया, ध्यान से सुनेंगे बेटा, हमने जो स्ट्रक्चर देखा है स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया के अंदर मियोसिस होके स्पोर बनते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूं, स्पोरेंजिया डिप्लॉयड है कि हैप्लॉयड है? सर डिप्लॉयड है, क्योंकि स्पोरेंजिया स्पोरोफिल पर है। जब स्पोरेंजिया के अंदर मियोसिस होती है तो स्पोर बनते हैं। स्पोर एक हैप्लॉयड स्ट्रक्चर है। स्पोर जो होंगे वो जर्मिनेट करके एक गैमेटोफाइट बनाएंगे, क्योंकि स्पोर की जर्मिनेशन से माइटोसिस से गैमेटोफाइट बनता है। अब ये गैमेटोफाइट जो है वो बहुत छोटा है, इनकॉन्स्पिकुअस है, ग्रीन है, फ्री लिविंग है, और पर ये इसको शेड की जरूरत होती है। तो दो रीजन है कि वाई टेरिडोफाइट का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा नहीं होता। पहला, उसके जो गैमेटोफाइट है जिसे हम प्रोथैलस कहते हैं, प्रोथैलस गैमेटोफाइट है टेरिडोफाइट का, जो छोटा होता है, ग्रीन होता है, फ्री लिविंग होता है, उसको शेड की जरूरत होती है। दूसरा, टेरिडोफाइट में भी फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, इसलिए बहुत ज्यादा ड्राई एरिया में इनके मिलने के चांसेस कम हैं, ठीक है, तो इससे इनका डिस्ट्रीब्यूशन कम हो जाता है। अब जो गैमेटोफाइट बना उस पर आर्कीगोनियम और एंथ्रीडियम दोनों बन सकता है। अब आपको याद रखना है कि एल्गी के अंदर मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट थी और जाइगोट डिपेंडेंट था गैमेटोफाइट पर। ब्रायोफाइट में भी मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट थी, मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट डिपेंडेंट था। एवोल्यूशन वाइज पहली बार टेरिडोफाइट में यह हुआ कि गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों फ्री लिविंग हो गए। पहली बार क्या हुआ, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट फ्री लिविंग हो गए, दोनों मल्टीसेलुलर हैं, इसलिए लाइफ साइकिल को हैप्लोडिप्लॉन्टिक बोलते हैं। पर हम ये जानते हैं कि मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है, इसलिए टेरिडोफाइट डिप्लॉइड प्लांट है। मैं रिपीट कर रहा हूं, लाइफ साइकिल हैप्लोडिप्लॉन्टिक है क्योंकि स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट दोनों मल्टीसेलुलर है। पर हम ये बोल रहे हैं कि क्योंकि, क्योंकि डोमिनेंट स्टेज स्पोरोफाइट है, इसलिए मेन, इसलिए टेरिडोफाइट डिप्लॉइड प्लांट है। अब हम बात करते हैं कि टेरिडोफाइट दो तरह के होते हैं, एक होता है मेरे पास होमोस्पोरस और एक होता है हेट्रोस्पोरस। मोस्ट टेरिडोफाइट होमोस्पोरस होते हैं। होमोस्पोरस टेरिडोफाइट में स्पोरोफाइट के ऊपर स्पोरेंजिया बनता है, उससे स्पोर बनते हैं और एक फ्री लिविंग गैमेटोफाइट बनता है। उस फ्री लिविंग गैमेटोफाइट पर आर्कीगोनियम और एंथ्रीडियम दोनों बन जाते हैं और फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बन जाता है। वो जाइगोट डिवाइड करके बना लेता है मल्टीसेलुलर स्पोरोफाइट। हम क्यों बोल रहे हैं होमोस्पोरस टेरिडोफाइट? क्योंकि स्पोरेंजिया के अंदर बनने वाले स्पोर का साइज बिल्कुल सेम होता है एक दूसरे से और वो अलग-अलग गैमेटोफाइट नहीं बना सकते। तो होमोस्पोरस टेरिडोफाइट मोस्ट टेरिडोफाइट होते हैं। सेलेजिनेला और साल्विनिया ये दो टेरिडोफाइट ऐसे हैं जिन्हें हेट्रोस्पोरस कहा जाता है। इसके अलावा दो तीन एग्जाम्पल और हैं पर आपने नहीं करने। साल्विनिया और सेलेजिनेला में से हम ये समझते हैं कि इनमें भी मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है, पर यहां पर क्या होता है, कोन के अंदर दो अलग-अलग साइज के स्पोरेंजिया मिलते हैं। छोटा स्पोरेंजिया छोटे स्पोर बनाता है, बड़ा स्पोरेंजिया बड़े स्पोर बनाता है। छोटे स्पोरेंजिया से बना हुआ माइक्रोस्पोर जाकर मेल गैमेटोफाइट बनाता है फ्री लिविंग, और जो बड़ा स्पोरेंजिया है उससे जो बड़े स्पोर बनते हैं वो फीमेल गैमेटोफाइट बनाता है, फीमेल गैमेटोफाइट बनाता है जो डिपेंड हो जाता है किस पे, स्पोरेंजिया के अंदर। रिपीट कर रहा हूं, हेट्रोस्पोरस कैसे अलग है? पहली बात तो अलग-अलग साइज के स्पोरेंजिया होते हैं और अलग-अलग साइज के स्पोर बनते हैं। जो छोटा स्पोर बनता है जिसे माइक्रोस्पोर कहते हैं, वो माइक्रोस्पोर क्या करता है बेटा, microspore free living male gametophyte बना देता है। लेकिन जो मेगास्पोर है वो डिपेंड हो जाता है स्पोरेंजिया के अंदर। वो डिपेंडेंट जो फीमेल गैमेटोफाइट बनाता है, डिपेंडेंट फीमेल गैमेटोफाइट बनाने का मतलब क्या है कि फर्स्ट टाइम नेचर में गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट पे डिपेंड हुआ। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि फीमेल गैमेटोफाइट स्पोरेंजिया के अंदर रह गया। ऐसा किसमें हुआ है? हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट में। तो what is meaning of heterospory? दो अलग-अलग साइज के स्पोर बनना। उससे फायदा क्या हुआ?
मेगास्पोर फीमेल गैमेटोफाइट बनाएगा और first time female gametophyte retain on sporophyte inside sporangia. अब क्या होगा, फर्टिलाइजेशन कहां होगी? उस गैमेटोफाइट पर, पर वो गैमेटोफाइट कुछ टाइम के बाद हट सकता है। तो आपको यह समझना है कि हेट्रोस्पोरस टेरिडोफाइट ने एक तरीके से सीड हैबिट या सीड लाने की तैयारी करी है, इसलिए हम कहते हैं precursor of seed habit. Seed बनाने के लिए मुझे चार जरूरतें होती हैं। पहला हेट्रोस्पोरी होना, दूसरा फीमेल गैमेटोफाइट का स्पोरोफाइट पे डिपेंड होना, तीसरा मेरे पास हार्ड इंटेग्यूमेंट जिसके बाद स्पोरेंजिया को ओव्यूल का नाम दे देते हैं, और फोर्थ है embryo undergo resting stage. Pteridophyte जो, जो हमारे पास हेट्रोस्पोरस थे उनमें इनमें से दो कंडीशन पूरी हो गई। कौन सी दो पूरी हो गई? इनमें से हमारे पास पहली वाली पूरी हो गई हेट्रोस्पोरी, दूसरा female gametophyte retain on sporophyte वाली पूरी हो गई। लेकिन जब जिम्नो और एंजियोस्पर्म की बात कहते हैं उनमें ये चारों कंडीशन पूरी हो जाती है, इसलिए उनमें सीड प्रेजेंट होता है। अब आपने क्लासेस मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दी थी, लाइको, लाइकोप्सिडा में लाइकोपोडियम आएगा और सेलेजिनेला आएगा, टेरोप्सिडा में टेरिस, ड्रायोप्टेरिस, अजोला, अडियंटम। अजोला क्या होता है बेटा? अजोला के अंदर एनाबीना रहता है, उसकी लीफ को as a bio fertiliser use कर सकते हैं। उसके अलावा आपके पास याद करो स्फेनोप्सिडा में इक्विसिटम आएगा और साइलोप्सिडा में साइलोटम आएगा। तो ये फिनिश होता है आपका टेरिडोफाइट। पर अभी तक आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि टेरिडोफाइट में फर्स्ट टाइम गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट फ्री लिविंग हुए, फर्स्ट टाइम वास्कुलर बंडल आया, और हेट्रोस्पोरस में first time female gametophyte depend हुआ टेरिडो उस पे स्पोरोफाइट पे। अब हम आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, बात करते हैं जिम्नोस्पर्म की। जिम्नोस्पर्म का नाम है नेकेड सीड। नेकेड सीड का क्या मतलब है? इनके अंदर स्पोरेंजिया होते हैं पर वो ओवरी के अंदर नहीं होते। जैसे हम बात करते हैं एंजियोस्पर्म की, वहां ओवरी के अंदर स्पोरेंजिया होते हैं जिसे ओव्यूल कहते हैं। तो ओवरी फ्रूट में डेवलप होती है, ओव्यूल सीड में डेवलप होता है। पर जिम्नोस्पर्म में ओवरी नहीं होती, इस वजह से जो सीड बनते हैं बिना फ्रूट के बनते हैं, नेकेड बनते हैं। ये चीज समझ में आ रही है? इसका मतलब क्या जिम्नोस्पर्म में सीड होते हैं? यस। क्या स्पोरेंजिया होते हैं? यस। क्या स्पोरेंजिया में इंटेग्यूमेंट होती है? हाँ होती है, पर सीड के बाहर ओवरी नहीं होती, या हम बोलेंगे फ्रूट नहीं बनता। आगे हम चले जाते हैं, जिम्नोस्पर्म में हर्ब होते हैं, श्रब होते हैं, ट्री होते हैं। हर्ब नहीं होते, श्रब होते हैं, मीडियम साइज ट्री होते हैं और लार्ज साइज ट्री होते हैं। सिकोया जो है टॉलेस्ट ट्री है, रेडवुड ट्री कहते हैं, टॉलेस्ट ट्री हमारे पास मिलता है सिकोया, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं एग्जाम्पल की, पाइनस याद कर लेना, साइकस याद कर लेना। पाइनस और सेड्रस दोनों को कॉनिफर कहते हैं। हम क्या करते हैं बेटा, साइकस और पाइनस को कंपेयर करके उनका रूट स्टेम लीफ देखेंगे। टेरिडोफाइट में मेन प्लांट बॉडी क्या थी? स्पोरोफाइट। ऐसे ही जिम्नोस्पर्म में भी मेन प्लांट बॉडी हमारे पास क्या रहेगी? स्पोरोफाइट रहेगी। तो जो स्पोरोफाइट होते हैं, मेन प्लांट बॉडी हमारे पास स्पोरोफाइट होती है। इसका मतलब जो आसपास आप जिम्नोस्पर्म देखोगे वो एक तरीके से डिप्लॉयड है, क्योंकि मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है। अब जरा कंपैरिजन कर लेते हैं किसका कंपैरिजन हम कर रहे हैं, साइकस और पाइनस का।
पाइनस और साइकस में सबसे पहले रूट का कंपैरिजन। पाइनस में याद रखें रूट टैप रूट है और उस रूट में हमारे पास क्या होता है, माइकोरिजा। साइकस में कोरेलॉइड रूट, क्या मतलब कुछ रूट का हिस्सा साइकस में ऊपर आ जाता है और उसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है। स्टेम की बात करें, साइकस की स्टेम अनब्रांच है, पाइनस की स्टेम और सेड्रस की स्टेम, क्योंकि दोनों कॉनिफर हैं, ब्रांच स्टेम होती है। साइकस की जो लीफ होती है वो हमारे पास पाइनेटली कंपाउंड लीफ होती है बड़े साइज की, और पाइनस की जो लीफ होती है वो हमारे पास कैसी होती है, निडल शेप होती है। साइकस की लीफ के साथ लिखा हुआ है persist for many year. Pinus की जो लीफ होती है निडल शेप होती है और उसकी कुछ एडेप्टेशन लिखी हुई है। पहला सनकन स्टोमेटा, थिक क्यूटिकल, जो उसको हेल्प करता है रेजिस्ट करने में टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और एक तरीके से एयर को रेजिस्ट करने में मदद करता है। उसके अलावा अगर साइकस पाइनस में और डिफरेंस देखें, पाइनस में क्या होता है बेटा, मेल और फीमेल कोन एक ही ट्री पर होते हैं। साइकस में मेल और फीमेल कोन जो होते हैं वो अलग-अलग ट्री पर प्रेजेंट होते हैं। मतलब साइकस में एक ट्री पर मेल कोन होता है, दूसरे ट्री पर मेगास्पोरोफिल होता है, क्योंकि फीमेल कोन होता नहीं है। अगर हम आगे की बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास क्या है बेटा कि हम ये समझते हैं कि टेरिडोफाइट से स्पोरेंजिया आ गए थे। पाइनस में क्या होता है, सारे छोटे स्पोरेंजिया एक साथ मिलके मेल कोन बनाते हैं टेरिड जिम्नोस्पर्म में, और फिर सारे बड़े स्पोरेंजिया मिलके फीमेल कोन बनाते हैं। तो कोन क्या होता है, ग्रुप ऑफ माइक्रोस्पोरेंजिया। वहां पर एक लीफ होती है जिसे बोलते हैं माइक्रोस्पोरोफिल। मतलब क्या हुआ, कोन में लीफ होती है माइक्रोस्पोरोफिल, उसके ऊपर हमारे पास क्या लगे रहते हैं, माइक्रोस्पोरेंजिया, उसे मेल कोन कहते हैं। ऐसे ही क्या होता है, मेगास्पोरोफिल लीफ होती है और ये लीफ स्पाइरली अरेंज है। जब हम बात करते हैं स्पाइरली अरेंज तो ये गोल होती है। तो मेल और फीमेल कोन में माइक्रोस्पोरोफिल और मेगास्पोरोफिल होती है। माइक्रोस्पोरोफिल में माइक्रोस्पोरेंजिया मेल कोन में, मेगास्पोरोफिल में मेगास्पोरेंजिया जिसे ओव्यूल कहते हैं फीमेल कोन में। अब क्या होता है बेटा, ये लीफ स्पाइरल है इसलिए स्ट्रक्चर गोल बनता है। अब क्या होता है, माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर माइक्रोस्पोर बनते हैं मियोसिस से, तो माइक्रोस्पोरेंजिया हो गया डिप्लॉइड, मियोसिस से स्पोर बने माइक्रोस्पोर हैप्लॉइड। माइक्रोस्पोर क्या करता है, उड़ के बाहर नहीं जाता, हैप्लॉइड सिंगल सेल माइक्रोस्पोर अंदर ही, माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर ही मे, मेल गैमेटोफाइट जिसे पॉलन ग्रेन कहते हैं बना देता है। इसका मतलब क्या हुआ, फर्स्ट टाइम मेल गैमेटोफाइट भी डिपेंड हो गया स्पोरोफाइट पे, मतलब माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर है तो first time male gametophyte depend हुआ, क्योंकि माइक्रोस्पोर ने पॉलन ग्रेन बनाए हैं जो एयर से उड़ के जा सकता है, विंड से जा सकता है। अब बात कर लेते हैं मेगास्पोरेंजिया की, किसके अंदर, फीमेल कोन के अंदर। याद रखें साइकस में मेगास्पोरोफिल होता है, फीमेल कोन नहीं बनता। अब क्या होता है बेटा, जो हमारे पास मेगास्पोरेंजिया है, मेगास्पोरेंजिया मतलब बड़े साइज का स्पोरेंजिया, उसके बाहर इंटेग्यूमेंट होती है जो प्रोटेक्टिव लेयर है, उसके अंदर जो सेल्स होते हैं उनमें से वो एक, एक टिश्यू होता है उसे न्यूसिलस कहते हैं। न्यूसिलस डिप्लॉयड है, न्यूसिलस का कोई एक सेल मेगास्पोर मदर सेल की तरह काम करता है और उसमें मियोसिस होके चार मेगास्पोर बन जाते हैं। इसका मतलब न्यूसिलस डिप्लॉयड है, इंटेग्यूमेंट डिप्लॉयड है, तो जो चार मेगास्पोर है उसमें से तीन खराब हो जाते हैं जैसा एंजियोस्पर्म में होता है। एक जो आगे डेवलप करता है, आगे जो डेवलप करेगा, ध्यान से समझे, आगे जो डेवलप करेगा उसे हम क्या बोलते हैं बेटा? उसे हम बोलते हैं फंक्शनल मेगास्पोर। फंक्शनल मेगास्पोर जैसे कि एंजियोस्पर्म में सात सेल और आठ न्यूक्लियाई का बना, यहां नहीं होता। यहां फंक्शनल मेगास्पोर फीमेल गैमेटोफाइट बनाता है जो डिपेंडेंट होता है स्पोरेंजिया के अंदर। इस फीमेल गैमेटोफाइट पर दो या दो से ज्यादा आर्किगोनियम बनते हैं। अब ये जो आर्किगोनियम है इसके अराउंड पॉलन ग्रेन आकर पॉल क्या करता है, फर्टिलाइजेशन करता है। तो जब एक आर्किगोनिया फर्टिलाइज होगा तो जाइगोट बन जाएगा। अब जो फीमेल गैमेटोफाइट है उसका क्या होगा, उसका ये होगा बेटा कि उससे बन जाएगा एंडोस्पर्म। तो इसका मतलब ये हो गया कि जिम्नोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म होता है वो डायरेक्टली फीमेल गैमेटोफाइट से बनता है, इसलिए हैप्लॉइड होता है। उसके अलावा आपको यह समझना पड़ेगा कि पॉलन ग्रेन में दो मेल गैमेट आते हैं पर डबल फर्टिलाइजेशन नहीं होती, सिर्फ एक फर्टिलाइजेशन होती है, एक आर्किगोनियम फर्टिलाइज होकर जाइगोट बनाता है। डबल फर्टिलाइजेशन जब होती थी वो एंजियोस्पर्म में होती है। तो जिम्नोस्पर्म में आपने ये समझा कि हमारे पास मेगास्पोरेंजिया है, उसके अंदर न्यूसिलस है, न्यूसिलस डिप्लॉइड सेल है, उसमें से एक सेल मेगास्पोर मदर सेल की तरह काम करेगा, उसकी मियोसिस होगी, मियोसिस से मेगास्पोर बनेंगे, मेगास्पोर चार बनेंगे, तीन खराब हो जाएंगे, एक फंक्शनल है। फंक्शनल मेगास्पोर क्या करेगा, फीमेल गैमेटोफाइट बनाएगा, उस पर दो या दो से ज्यादा आर्किगोनिया बनेंगे, वहां पर पॉलन ग्रेन हवा से उड़ के आएगा माउथ ऑफ आर्किगोनिया के पास, वो किसी एक आर्किगोनिया को फर्टिलाइज करके जाइगोट बना देगा। अब जो जाइगोट बन गया तो वो आगे क्या बनाएगा, नेक्स्ट जनरेशन का स्पोरोफाइट बनाएगा। और जो फीमेल गैमेटोफाइट है वो क्या बना देगा सर, वो एंडोस्पर्म बना देगा। तो क्या डबल फर्टिलाइजेशन हुई? नहीं हुई। एंडोस्पर्म एंजियोस्पर्म में कैसा होता है, ट्रिप्लॉइड, यहां कैसा है, हैप्लॉइड है। ये चीज समझ में आ रही है? क्या यहां फ्रूट बनेगा? नहीं, क्योंकि नेकेड है। मेगास्पोरेंजिया कैसा है, नेकेड है। तो फाइनली मेरे पास सीड डेवलपमेंट हो जाती है। तो जिम्नोस्पर्म का जो सीड होता है उसमें तीन जनरेशन होती है। एक बाहर वाला कवर जो सीड कोट है वो पुरानी जनरेशन का स्पोरोफाइट है, उसके अलावा जो एम्ब्रियो होता है नई जनरेशन का स्पोरोफाइट है, और जो एंडोस्पर्म होता है वो गैमेटोफाइट जनरेशन होता है। पर जब हम एंजियोस्पर्म की बात करते हैं उसमें सीड में हम दो जनरेशन ही लेते हैं। एक सीड कोट हम लेते हैं जो ओल्ड स्पोरोफाइट है, क्योंकि ट्रिपल फ्यूजन और सिनगैमी के बाद बना है जाइगोट और एंडोस्पर्म, दोनों को हम स्पोरोफाइट जनरेशन का हिस्सा लेते हैं। क्या इतनी चीज समझ में आ गई? अब आपको क्या करना है, आपको ये समझना है कि अगर हम लाइफ साइकिल वाला टॉपिक देखते हैं तो एल्गी में आपको पता है लाइफ साइकिल हैप्लॉन्टिक है, जिसका मतलब है कि हैप्लॉइड स्टेज जो है वो मेन प्लांट बॉडी है और जाइगोट में मियोसिस होती है। कौन सी एल्गी हैप्लोडिप्लॉन्टिक है? कैल्प, एक्टोकार्पस, पॉलीसाइफोनिया। डिप्लॉन्टिक हमारे पास फ्यूकस है। हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल का मतलब है गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट दोनों मल्टीसेलुलर है। पर ब्रायोफाइट में क्या होता है, गैमेटोफाइट मेन प्लांट बॉडी है, इसीलिए हम कहते हैं कि ब्रायोफाइट हैप्लॉइड प्लांट है। टेरिडोफाइट में मेन प्लांट बॉडी कौन है, स्पोरोफाइट, इसलिए हम कहते हैं टेरिडोफाइट डिप्लॉइड प्लांट है। पर ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट दोनों हैप्लोडिप्लॉन्टिक है क्योंकि दोनों में गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट मल्टीसेलुलर स्टेजेस हैं। अब हम बात कर लेते हैं जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म की। उनकी लाइफ साइकिल डिप्लॉन्टिक है, मतलब मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है, गैमेटोफाइट स्टेज में बहुत कम सेल्स हैं। इसका एग्जांपल आप ये समझ सकते हो, पॉलन ग्रेन में तीन ही सेल होते हैं, किसके अंदर? एंजियोस्पर्म के अंदर। तो गैमेटोफाइट स्टेज रिड्यूस, रिड्यूस का मतलब सेल्स के नंबर घट गए और डिपेंडेंट है स्पोरोफाइट के ऊपर, ठीक है। हमने यहां पर एंजियोस्पर्म का जिक्र इसलिए नहीं किया है क्योंकि उसको हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट में करेंगे, पर मैं कुछ, कुछ डिफरेंसेस बता देता हूं। एंजियोस्पर्म में फ्रूट बनता है क्योंकि वहां ओवरी होती है, जिम्नोस्पर्म में फ्रूट नहीं बनता, नेकेड सीड होता है। एंजियोस्पर्म में डबल फर्टिलाइजेशन होती है, ट्रिपल फ्यूजन सिनगैमी, जिम्नोस्पर्म में सिर्फ सिनगैमी होती है। एंजियोस्पर्म में एंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होता है और आफ्टर फर्टिलाइजेशन बनता है। जिम्नोस्पर्म में हैप्लॉइड होता है और बिफोर फर्टिलाइजेशन बन सकता है। क्या ये चीजें याद रहेंगी? एंजियोस्पर्म में पॉलिनेशन विंड से, वाटर से, इंसेक्ट से, क्योंकि उसमें फ्लावर बनते हैं। जिम्नोस्पर्म में मेनली कैसे होता है? विंड के थ्रू होता है। और एंजियोस्पर्म में फ्लावर होते हैं, जिम्नोस्पर्म में कोन होते हैं, याद रहेगा ये चीज। ओव्यूल और मेगास्पोरेंजियम लगभग एक ही टर्म है। हम जिम्नोस्पर्म में तो मेगास्पोरेंजियम ओव्यूल दोनों यूज कर सकते हैं, सेम एंजियोस्पर्म में। तो ये हमने बेटा आपको एक पॉडकास्ट, एक, एक वर्बल रिवीजन किया है। कान में लगा के आराम से दो बार सुनोगे, पर चैप्टर आपको आना चाहिए तब ज्यादा समझ में आएगा, पर रिवाइज लगभग सारा हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, तब तक के लिए प्लीज पढ़ाई कीजिए। किसी तरह का बेटा आ, आ, किसी से किसी तरह के एक्सप्लेनेशन की उम्मीद मत करिए। टिल एग्जाम पूरी मेहनत करिए। बाय।